भारत की पहली बुलेट ट्रेंड डेली एहमदाबाद बुलेट ट्रेंड के अलावा भी काफी सारी बुलेट ट्रेंड कॉरिडॉर्स पर काम चल रहा है और अब यहाँ पर डेली वाराने सी बुलेट ट्रेंड पर अब एक काफी बड़ी और अच्छी अपडेट निकल करा र और अब यहाँ पर उतर प्रदिश के थ्री मेजर पिल्गिरमेट सिटी जिसमें वाराणासी, प्रयाग राज और अब आयोध्या भी शामिल है इन सबी को हाई स्पीड बुलेट ट्रेन के नेटवक से जोड़ दिया जाएगा डेली वाराणासी कोरिड़ जिसकी कुल लंबाई 941.5 km की है, इसी में आयोध्या टू लखनो वाला भी यह बुलेट ट्रेन कोरिड़ है, जिसकी कुल लंबाई है 130 km की और मज़े की बात ये होने वाले है कि आगराटू लखनों का जो कॉरिडॉर होगा तो इसका कुछ सेक्शन तो अंडरग्राउंड भी होने वाला है वैसे आपको बता दे कि देली टू आयोध्या इसके कुल लंबाई है 670 किलोमीटर की और यहाँ पर ट्रावल करने के लिए आराम से 10 घंटे का समय लगी जाता है लेकिन जब यहाँ पर बिलेटरन कोरिडर बनकर तयार हो जाएगा यहाँ पर ट्रेंस को 320 से 350 किलोमीटर पर आर की रफ्तार से दोड़ाया जाएगा और इसी के बदौलत यहाँ पर ट्रावल टाइम मातर 3 घंटे के भीतर सिमट जाएगा एनेच इसार सील के एग्जेकेटिड डिरेक्टर अनुप कुमार अगरवाल जी ने भी रिसेंट्ली पिछली कुछ वीक्स में यहाँ पर विजिट भी कीती अयोध्या की जहाँ पर फाइनली उन्होंने फाइनलाइस कर डाला कि यहाँ पर रेलवे स्टेशन बना जाएगा इंटर्विय के दौरान उन्होंने कहा कि हमार अब ऐसा प्लान है कि सिटी ओफ लॉड रामा को हमारे नैशनल कैपिटल से कनेक कर दिया जाएगा इस कारियों को कम्प्लीट करने के लिए एरियल सर्वे डन हो चुके है कम्प्लीट हो चुके है और अब यहाँ पर प्लान भ ही तर यह पूरा कोरिडर बनकर तयार हो जाएगा तो यह काफी अच्छी बात है कि आने वाले समय में हमारे मेजर पिल्गिरमेच प्लेसेस को बुलेट ट्रेन की कनेक्टिविटी मिलने वाली है इसके बारे में अब की कह रहा है लेट इस नो इन कमेंट्स बिलो